हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आप सभी को इस चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है फ्रेंड, क्योंकि आज के वीडियो में एक साथ तीन तीन समस्या की हल होने वाली है ब्लाउज संबंधी, जैसे कि पहली सोल्डर, दूसरी जो है आर्म होल की में झोल आनी, और तीसरी किस साइज में कितना आर्म होल, ये तीनों चीज़ हम आज क्लियर करेंगे और वो भी प्रूफ के साथ फ्रेंड। तो वीडियो को बिना बढ़ाए हुए एक एक चीज़ देखिएगा तो समझ जाएगा। तो एक और इस पे हम दो ब्लाउज का दिखाएंगे, साढ़े पाँच इंच सोल्डर, साढ़े पाँच इंच आर्म होल लेंगे और दोनों का जो, जो एक ब्लाउज है चौंतीस की, एक है इकतालीस की, और दोनों में एक ही सोल्डर लिए हैं, एक ही निक, नापी निकालें, वो प्रूफ के साथ बताएंगे और सामने में नापी से दिखाते हैं फ्रेंड। तो आप लोगों की ये साइज में आर्म होल कैसे क्या लें क्या ये क्लियर कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, सबसे पहले जो है यहाँ से हम सोल्डर लेते हैं। तो सोल्डर जो है यहाँ से साढ़े पाँच इंच ले रहे हैं फ्रेंड। तो ये देखिए साढ़े पाँच इंच यहाँ पे हम सो सोल्डर ले लिए। अब यहाँ से जो है हम आर्म होल भी साढ़े पाँच इंच लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, तो यही चीज़ है, चौंतीस की ब्लाउज और इकतालीस की ब्लाउज दोनों में एक ही बराबर शोल्डर ले रहे हैं और एक ही बराबर जो है आर्म होल ले रहे हैं। और उसी पे क्योंकि आप लोगों को प्रॉब्लम होती है, ये जब चौंतीस की है और इकतालीस की ब्लाउज है तो दोनों को फ़र्क है, बड़ी छोटी का पड़ जाती तो एक ही आर्म होल पे कैसे कटिंग हुई, तो आज वही हम क्लियर करने वाले हैं। इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है फ्रेंड, सिर्फ लेने का जो तरीका बताते हैं उस तरीका से लेते हैं तो कभी भी आपकी नहीं होगा। तो इसी साइज पे आपके दोनों जो है दोनों कटिंग साइज की कटिंग होगी। तो यहाँ से देखिए फ्रेंड, तो यहाँ से साढ़े पाँच इंच ऊपर शोल्डर लिए तो साढ़े पाँच इंच जो है हम आर्म होल भी लिए और यहाँ से भी नापते हैं तो ये भी साढ़े पाँच इंच हो गई। तो ये चेक कर लिए और यहाँ पे थोड़ा मेरी आगे पड़ गई थी, जहाँ पे पड़ी अभी निशान पड़ी वहाँ पे हम मिला लेंगे और एक बॉक्स का रूप इसको दे देंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड यहाँ पे ध्यान से वीडियो को देखिए और बिना बढ़ाए हुए देखिए, क्योंकि यही मेन इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो यहाँ पे पहले हम बॉक्स बना लेते हैं और फिर इसमें गोलाई लेंगे, जैसे कि सभी ब्लाउज में लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे हम सवा जो है सवा इंच पे सभी ब्लाउज में गोलाई लेते हैं। तो आप भी लीजिए और देखिए फ्रेंड, उससे पहले हम चेस्ट का लेते हैं। तो चेस्ट यहाँ देखिए मेरी इकतालीस की जो है चौथी के एक भाग होती है सवा दस इंच। तो देखिए यहाँ जहाँ पे सवा दस इंच गई वहाँ पे हम एक निशान लगा लिए। तो ये मेरी चेस्ट की आ, आ गई। और यहाँ पे अभी हम आर्म होल की गोलाई लेंगे तो वो हम सवा इंच पे गोलाई लेंगे। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट है, यहाँ पे आप ध्यान से देखिए क्योंकि इसी से आपकी झोल ख़त्म होने वाली है। तो यहाँ सवा इंच पे देखिए एक निशान लगाएं फ्रेंड, यहाँ पे ध्यान दीजिए और ध्यान से देखिए, सवा इंच पे एक निशान लगाएं और जो है अब देखिए गोलाई कहाँ से देंगे, क्योंकि कहीं यहीं पे है, कोई दूरी से देता है, कोई नज़दीक से दे देता है और कहीं से देता है, तो इससे क्या होती है, ब्लाउज ख़राब हो जाती है, झोल आती है। तो इसीलिए एक ट्रिक बता रहे हैं यहाँ से, जहाँ पे साढ़े पाँच इंच गई वहाँ से थोड़ी सी नीचे करके दबाव चढ़ के और यहाँ से नापी लेते हैं। जहाँ पे फोल्ड करके साढ़े पाँच इंच गई वहाँ पे हम निशान लगाए और इस निशान को हम ये एक दो, दो निशान हो गए और तीसरी निशान कहाँ ले रहे हैं वो देखिए, जहाँ चेस्ट के लिए हुए हैं वहाँ पे पौने इंच हम नीचे एक निशान लगा रहे हैं। तो अब देखिए फ्रेंड, यहाँ से इस निशान को उस निशान में मिला देंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट, ये तीनों निशान जो है, जैसे देखिए यहाँ ये निशान जो है जहाँ पे आई थी ये निशान, और जहाँ सवा इंच लिए थे वो, और जहाँ पौने इंच गई है वो निशान वहाँ नीचे करके मिल जाएगी। तो ये बहुत है, इस तरह से आप एक ब्लाउज कटिंग करके देखिए, कभी आपकी ब्लाउज में झोल नहीं आएगी। तो देखिए फ्रेंड ये क्लियर हो गई। तो लेने का ये तरीका बताइए, उससे पहले हम एक बार ब्लाउज की शेप निकालते हैं। तो लंबाई मेरी पंद्रह है तो पंद्रह पे लिया, यहाँ से कम कमर जो है छत्तीस इंच है, छत्तीस की चौथी के एक भाग हुई नौ इंच, तो वो ले लिए फ्रेंड। और ये जो है निशान चेस्ट की, तो वो चेस्ट वाले निशान सवा दस जहाँ पे गई थी उसको जो है उससे हम मिला दे चुकी है। हम कटिंग जो अभी करेंगे वो इकतालीस इंच की ब्लाउज की करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड थोड़ा आगे भागिए, तो फिर से हम नीचे से क्या करेंगे मिला देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड हम मिला दिए, तो ये मेरी शेप सही आ गई। बाकी दो इंच इधर से हम मार्जिन रखें। तो आज आज के फोकस में आर्म होल शोल्डर है, तो, तो इसके बारे में हम खास करके बताना चाहते हैं फ्रेंड। नीचे से दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए लेंगे और साइड से भी, तो सभी ब्लाउज में जो कि हम लेते हैं नीचे और साइड से दो इंच मार्जिन से कभी भी आपकी ब्लाउज छोटी नहीं होगी, ना छोटी होगी ना बड़ी होगी, एकदम फिटिंग के साथ आपकी ब्लाउज बनेगी। तो ये सारी चीज़ एक शेप तैयार हो गई फ्रेंड। और ये गोलाई भी लेने का हम तरीका बता दिए आर्म होल में, क्लियर कर दिए। तो अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जैसे अभी हम जो ट्रिक नहीं बताए बिना ट्रिक का, वैसे हम दूसरे से डेढ़ इंच पे ले लिया और थोड़ा ऊपर से गोलाई ले रहे हैं और अंदर ही मिला दिए, जैसे साढ़े पाँच पे इंच पे, तो वहीं पे मिला दिए। तो ये क्या हुई, तो यहाँ पे क्या हुई फ्रेंड, ये बीच में जो है कपड़ा आ गई। तो यही क्या होती है, यदि ये कपड़ा पौने एक इंच लेकर के नहीं मिलाते और ये कपड़ा रह जाती है आपके ब्लाउज में, तो उससे क्या होती है, झोल आ जाती है। और यहाँ पे भी गोलाई भी नज़दीक से लिए, जो कि जो ट्रिक से लिए हैं नाप करके जहाँ पे पॉइंट है वहाँ मिलाई। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस तरह से आप ब्लाउज की कटिंग करिए। तो ये देखिए नीचे से गई और यही जो एक्स्ट्रा मेरी कपड़ा हुई वो निकालनी बहुत ज़रूरी है। यदि वो नहीं निकालेंगे ब्लाउज में छोड़ छोड़ देंगे तो वो जो है मेरी ब्लाउज में झोल आने शुरू हो जाएगी। तो फ्रेंड इस तरह से आप कटिंग करिए और इस तरह से कटिंग करके देखिए कभी आपकी ब्लाउज में झोल लगेगी। तक आर्म होल संबंधी लगभग हम जो है क्लियर कर दिए हैं फ्रेंड्स। यदि इसको इसका जो है अभी हम कटिंग करेंगे।
और उससे पहले फ्रेंड अभी हम एक चीज़ आपको नापी दिख, दिखाते हैं। इस पे चौंतीस की ब्लाउज और इकतालीस की ब्लाउज की आर्म जैसे ये अभी नापी लिए हैं तो इसकी जो है इकतालीस की ब्लाउज जो है उसकी जो है गोलाई है साढ़े नौ इंच और चौंतीस की जो ब्लाउज है उसकी गोलाई है साढ़े सात इंच। तो पहले आपके सामने हम नाप के दिखाते हैं। तो वाइट कलर की जो ब्लाउज है वो है चौंतीस की और ये जो है इकतालीस की। तो ये सामने हम आपको नापी लेके दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड, तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे जहाँ पे ज्वाइंट है वहाँ पे इंची टेप ना वो हुक पट्टी को नापेंगे, क्योंकि काज पट्टी में जो होता है बड़ी रहती है कपड़ा, तो हुक पट्टी में नापे फ्रेंड। तो ये सवा दस इंच हुई, तो सवा दस इंच हुई, तो ये तो क्लियर हो गई इकतालीस के ब्लाउज है। और इसकी अब हम आर्म होल की गोलाई नापेंगे, तो आर्म होल की गोलाई जहाँ पे कंधा पे जो होती है ज्वाइंट होती है, तो ज्वाइंट पे हम इंची टेप रखेंगे और नीचे की ज्वाइंट आर्म होल के पास न नापते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, ये जब नापे लिए तो ये मेरी कितनी आ रही थी, ये देखिए फ्रेंड ये साढ़े नौ इंच आ रही है। तो ये क्लियर हो गई, यानी कि उन्नीस इंच इसकी गोलाई है। तो देखिए फ्रेंड, तो ये अब देखिए यहाँ जहाँ पे चेस्ट मेरी सवा दस इंच है वहीं पे मेरी साढ़े नौ इंच गोलाई पूरनी चाहिए, तभी इस ब्लाउज की कटिंग एकदम परफेक्ट आई, क्योंकि फिटिंग की सिलाई वहीं से होगी फ्रेंड। तो यहाँ मिला करके देखते हैं और देखिए मेरी ये कितना आ रही है। तो यहाँ जा करके देखिए फ्रेंड, एकदम ये साढ़े नौ इंच पे जाके मेरी बैठ गई है। तो देखिए नज़दीक से फ्रेंड, तो ये देखिए ये ब्लाउज की इस तरह से आप कटिंग करिए, देखिए आपकी कटिंग एकदम सही होगी। तो ये साढ़े नौ इंच मेरी आर्म होल भी और चेस्ट भी जो है फिर से देख लीजिए फ्रेंड, ध्यान से देखिए। देखिए ये नहीं जो वीडियो में कुछ दिखाते हैं वो कुछ हो रही है, वो सो देखिए, देखिए एकदम क्लियर आपके सामने दिखा रहे हैं। तो ये देखिए साढ़े नौ इंच पे मेरी मिल गई, तो ये क्लियर हो गई। चेस्ट इकतालीस इंच की ब्लाउज है, आर्म होल जो है इसकी साढ़े यानी यानी कि उन्नीस इंच गोलाई है, तो वो सारी आ गई है, यानी कि इस ब्लाउज की कटिंग परफेक्ट हुई है। तो ये इकतालीस इंच का तो हम क्लियर कर दिए हैं। अब same shoulder same arm hole पर जो है हम चौंतीस इंच की ब्लाउज की देखते हैं। तो पहले आपको ब्लाउज की चेस्ट भी आपके सामने दिखा देते हैं, ये चौंतीस है कि नहीं है। तो जहाँ पे जॉइंट है वहीं पे देंगे फ्रेंड, और हुक पट्टी को नापेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, यहाँ से मेरी कहाँ जा रही है, तो ये देखिए साढ़े आठ इंच पे जाके बैठ गई। तो यानी कि ये चौथी चौंतीस की जो एक भाग होती है साढ़े आठ इंच होती है, तो ये क्लियर हो गई, चौंतीस की ब्लाउज है। अब कंधा पे इंची टेप रखेंगे और यहाँ से नापते हैं। तो देखिए फ्रेंड, ये जा कर के मेरी साढ़े सात इंच हो गई है। तो देखिए ये चीज़ भी क्लियर हो गई। तो यही चीज़ आज के वीडियो में क्लियर करना चाहते हैं कि छोटी साइज़ की ब्लाउज और बड़ी साइज़ की ब्लाउज भी एक जो है शोल्डर पे है जो हम कटिंग करते किया था। बाकी जो फ्रेंड है कॉलर नेक, बोट नेक, ये सब का भी आप जानना चाहते हैं तो इसके लिए कमेंट, जिनको भी सीखना है कमेंट करिएगा फ्रेंड। तो वो भी अगर आप लोग को कैसे क्या लेते हैं, कैसे एक ही नापी से ट्रिक बताएंगे तो वो कमेंट करके बताइएगा, तो वो भी हम बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, तो यहाँ सवा दस इंच जहाँ मेरी हुई वहाँ पे तो सब पहली बात इकतालीस से क्लियर कर दी, यहाँ साढ़े आठ इंच। देखिए फ्रेंड, यहाँ पे साढ़े आठ इंच के सवा दस पे तो मेरी इकतालीस के, तो यहाँ सवा आठ इंच मेरी चौंतीस की ब्लाउज की हो गई। तो यहाँ देखिए फ्रेंड, साढ़े आठ इंच हो गई। और यहाँ फिर से दिखाते हैं, क्लियर दिखाई देगी। तो वहाँ से नापी लिए और यहाँ देखिए साढ़े आठ इंच, तो ये निशान जो पड़ी है एकदम साढ़े आठ इंच यानी कि चौंतीस की ब्लाउज हो गई। अब यहाँ से आर्म होल की गोलाई भी साढ़े सात ही इंच है चौंतीस की, तो वो भी पुरानी चाहिए। तो यहाँ देखिए, यहाँ सिर्फ अभी नापी लेके, क्योंकि चेस्ट यहाँ है तो यहाँ से ही मेरी थोड़ा सा छोड़ देंगे और दबाव के लिए और नापी करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, ये जा कर के जो है मेरी साढ़े सात इंच पे जाके बैठ गई है। तो ऊपर से शोल्डर के जॉइंट के नापी छो दबाव के छोड़ के और आप नापी लीजिए और फिर देखिए। तो ये यहाँ भी मेरी मिल गई फ्रेंड, ये निशान साढ़े आठ पे है। तो जाहिर सी बात है यदि चेस्ट कम हुई यहाँ आगे आई तो यह कमर भी कम होगी और ये कटिंग वैसे ये इकतालीस इंच की ब्लाउज कटिंग होगी, ये चौंतीस के लेने का तरीका बता दिए फ्रेंड। तो सेम चीज़ पे ये सवा ये जो है साढ़े पाँच इंच पे शोल्डर और साढ़े पाँच इंच पे ये क्लियर हो गई। तो अब आती है फ्रेंड, हो सकता है जैसे कि इस ब्लाउज की गोलाई जो था जैसे साढ़े नौ दस इंच होती, होता है किसी किसी ब्लाउज में ऐसा ही होता है फ्रेंड, जो किसी में कोई लूजिंग पड़ती है तो उसकी तो उस स्थिति में क्या करेंगे फ्रेंड, हाफ इंच हम बढ़ा देंगे। जैसे कि साढ़े पाँच इंच लिए तो हम छः इंच कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, ये अभी जो नीचे में है हाफ इंच बढ़ा दिए, फिर वहाँ से पौने इंच लेंगे और सवा इंच पे गोलाई लेंगे। तो यानी किसी किसी ब्लाउज में ऐसे होती है जो कि आर्म होल लूज एकदम लूज पहनती है नीचे से, तो उसके ब्लाउज में इस तरह से होते, तो उस तरह उस समय हम जो है ये देखेंगे। तो यहाँ थोड़ा सा बढ़ा देंगे और फिर नापी लेते हैं। तो ये देखिए सारी, तो ये आपको ये जो है आप लोग भी ब्लाउज को नापी, ये देखिए फ्रेंड दस इंच पे मेरी हो गई। तो मुझे मैंने आप लोग कटिंग करने से पहले पहले आर्म होल की गोलाई नाप लीजिए और चेस्ट के निशान और ये जो है आर्म होल के निशान दोनों को देखते तो हम दोबारा भी फिर दिखाते हैं फ्रेंड। तो ये देखिए मेरी दस पे जो है जा कर के ये मिल गई है। तो ये तो दस थी नहीं, ये साढ़े नौ थी, तो इसके लिए हम क्या किए नीचे में बढ़ा दिए छः इंच पे इसकी आर्म होल कर दी। तो ये जिस ब्लाउज में होगी थोड़ी सी भी बड़ी होगी तो उस स्थिति यदि मान लीजिए यहाँ घटी रहती नौ इंच ही रहती तो हाफ इंच हम ऊपर से आर्म होल की गोलाई लेंगे। तो जैसे फ्रेंड यहाँ पे पाँच इंच पे ही लेते तो वो जो है मेरी नौ इंच पे आके जैसे अभी बैठ गई थी साढ़े नौ वाली भी दस वाली उसी तरह जो है आपकी नौ इंच पे आके बैठ जाएगी। तो ये समझ लिए, बढ़ेगी तो आप ऊपर से लीजिए हाफ़ इंच, अगर घट जाती है तो क्या कहते हैं नीचे हाफ़ इंच बढ़ा करके ले लीजिए, तो आपकी आर्म होल सही। लेकिन कटिंग कर, करने से पहले आप आर्म होल की गोलाई ज़रूर नाप लीजिए। तो फ्रेंड अब इसका कटिंग करते हैं। वीडियो आप लोग को अच्छी लग रही है, वीडियो को लाइक करना नहीं छोड़िएगा फ्रेंड, लाइक ज़रूर करिएगा, साथ ही कमेंट करके बताइएगा आप लोग को समझ में आ रही कि नहीं आ रही, कुछ भी और सीखना चाहते हैं तो वो भी कमेंट करिएगा। साथ ही इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि जब भी हम वीडियो डालें सबसे पहले आप लोगों के पास पहुंच जाए। तो फ्रेंड आशा करते हैं आज की वीडियो आप लोग को समझ में आ गई। आज हम आप लोगों को शोल्डर में कटिंग करने के लिए आर्म होल में झोल क्यों आती है वो, और साथ ही साइज में होती है, बड़ी साइज है छोटी साइज है, ये बार बार सोचना पड़ता है कितना आर्म होल, वो भी क्लियर कर दिए। तो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो पे। धन्यवाद।